Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम क्लास सेवेंथ हिंदी की बुक का चैप्टर 16 Bhor aur Barkha के क्वेश्चन आंसर्स देखने वाले हैं। तो देखिए, जो सबसे पहला क्वेश्चन है कविता से, बंसी वारे ललना मोरे प्यारे लाल जी कहते हुए यशोदा किसे जगाने का प्रयास करती हैं और कौन-कौन सी बातें कहती हैं? तो इसका आंसर है बंसी वारे ललना मोरे प्यारे व लाल जी कहते हुए यशोदा कृष्ण को जगाने का प्रयास कर रही हैं। वह उनसे कहती हैं कि मेरे लाल जागो, रात बीत गई है, सुबह हो गई है, सबके घर के दरवाजे खुल गए हैं, गोपियाँ दही बिलो रही हैं और तुम्हारे खाने के लिए मन भावन मक्खन निकाल रही हैं। तुम्हें जगाने के लिए सभी देव और मानव खड़े हैं जो तुम्हारे दर्शनों की प्रतीक्षा कर रहे हैं। तुम्हारे सखा ग्वाल बाल तुम्हारी जय जयकार कर रहे हैं, अतः तुम उठ जाओ। तो उठाने के लिए इतनी इतनी सारी बातें कह रही हैं कि मेरे प्यारे लाला और सब तुम्हारा वेट कर रहे हैं, गोपियाँ तुम्हारे लिए दही बिलो रही हैं, तुम्हें जो तुम्हारे फ्रेंड्स हैं वो बुला रहे हैं, तो तुम ना जल्दी से इसलिए अब उठ जाओ। इतनी सारी बातें उनकी मम्मी उनसे कह रही हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, नीचे दी गई पंक्ति का आशय अपने शब्दों में लिखिए। माखन रोटी हाथ में है लिनी गौवन के रखवारे। तो इसका देखिए मतलब है, गायों की रखवाली, गायों यानी कि गाय काओ की रखवाली करने वाले तुम्हारे मित्र ग्वाल वालों ने रोटी और मक्खन लिया हुआ है, वे तुम्हारी प्रतीक्षा कर रहे हैं। हे कृष्ण उठो और जाओ, कि भाई तुम्हारे जो फ्रेंड्स हैं उन्होंने मक्खन वगैरह ले रखा है, तुम्हारा वेट कर रहे हैं और जल्दी से तुम जाओ उठ के। पढ़े हुए पद के आधार पर ब्रिज की भोर का वर्णन कीजिए। ब्रिज की भोर, भोर का मतलब होता है सुबह, तो ब्रिज की सुबह किस तरीके की होती थी आ, ये हमें चैप्टर के अकॉर्डिंग बताना है। तो आ, ब्रिज में भोर होते ही ग्वालनें घर घर में दही बिलौने लगती हैं, उनकी चूड़ियों की मधुर झंकार वातावरण में गूंजने लगती है। घर घर में मंगलाचार होता है, ग्वाल बाल गौओं को चराने के लिए वन में जाने की तैयारी करते हैं। तो दही बिलोई जाती है सुबह सुबह, ग्वालों के बच्चे जो हैं, जो गाय हैं उनको चराने के लिए जाते हैं वनों में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर, मीरा को सावन मन भावन क्यों लगने लगा? तो इसका तो आंसर है, मीरा को सावन मन भावन इसलिए लगने लगा क्योंकि सावन की फुहारों में मन में उमंग जगने लगती है तथा श्री कृष्ण के आने का आभास हो गया। तो उनको श्री कृष्ण के आने का आभास हो गया, उनको लगा कि श्री कृष्ण उनके पास आ रहे हैं। और सावन का जो समय होता है वो मतलब वेदर बहुत ज़्यादा अच्छा अच्छा सा नहीं हो जाता है, मतलब हर जगह ग्रीनरी होती है, तो काफ़ी सारा मतलब अच्छा वेदर तो होता ही है सावन का।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, पाठ के आधार पर सावन की विशेषताएँ लिखिए कि सावन का मौसम कैसा होता है वो बताना है। तो सावन के आते ही बादल चारों दिशाओं में उमड़ घुमड़ कर विचरण करने लगते हैं, यानी कि हर तरफ बादल घूमने लगते हैं, बिजली चमकने लगती है, वर्षा की नन्ही नन्ही बूंदें बरसने लगती हैं, बरसती हैं और शीतल हवाएं बहने लगती हैं और मौसम सुहावना लगने लगता है। तो मौसम बहुत अच्छा हो जाता है। कविता से आगे, मीरा भक्ति काल की प्रसिद्ध कवित्री थी। इस काल के दूसरे कवियों के नामों की सूची बनाइए तथा उनकी एक एक रचना का नाम लिखिए। तो कबीरदास की रचना है बीजक, सूरदास की है सूरसागर, सुरसागर और तुलसीदास की रामचरितमानस, जायसी की पद्मावत। तो मीरावत, मीरा जो है भक्ति काल, यानी कि उस समय भक्ति काल चल रहा था, यानी कि बहुत सारे ऐसे लेखक हुए, ऐसे कवि हुए जो ईश्वर की भक्ति में लीन थे, तो उनसे रिलेटेड जो है ये सबके नाम हमने दे दिए। नेक्स्ट है सावन वर्षा ऋतु का महीना है। वर्षा ऋतु से संबंधित दो अन्य महीनों के नाम लिखिए। तो सावन वर्षा ऋतु का विशेष महीना माना जाता है, लेकिन सावन से पहले के महीने आषाढ़, वे सावन के बाद के महीने भादो में भी कई बार वर्षा हो जाती है। वे नहीं, यहाँ पर व आएगा या फिर आप कहेंगे कि और, व की जगह और। तो इस तरीके से ये थोड़े से क्वेश्चन आंसर्स थे पोएम के। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you.